दोस्तों ये है वीवो का नया smartphone Vivo T3 5G जो कि वीवो ने लेटेस्ट लॉन्च कर दिया इंडिया के अंदर। तो इस वीडियो में मैं इसकी Unboxing करके आपको दिखाऊंगा इसके अंदर आपको कैसे Features मिलते हैं और वीवो का नया स्मार्टफोन ये दोस्तों आपके लिए कैसा रहेगा कैसे नहीं, जो कि आपको मिलता है दोस्तों बीस हज़ार का। और डिस्काउंट्स के बाद दोस्तों ये आपको मिल जाएगा अट्ठारह हज़ार का, एटीन थाउजेंड वैसे जो है इसका आफ्टर डिस्काउंट रेट है। चलिए देखते हैं दोस्तों अट्ठारह हज़ार में मिलने वाला ये वीवो का टी थ्री आपके लिए कैसा रहेगा कैसे नहीं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। तो बॉक्स पर आपको ये सारी स्पेसिफिकेशंस जो है मतलब बैक साइड पर मिलती है, फ्रंट में नाम है। और दोस्तों अनबॉक्स करते ही सबसे पहले तो फ़ोन मिल जाता है, इसके बाद ये ट्रांसपेरेंट कवर मिलता है जिसकी क्वालिटी जो है नॉर्मल टाइप की है और यूज़र मैनुअल दिए गए हैं इस तरीके से। एक टाइप सी केबल मिलती है बॉक्स के अंदर जिसकी लेंथ और क्वालिटी जो है दोनों काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, तो केबल आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है इसके साथ। क्वालिटी वाइज काफ़ी बढ़िया है तो एकदम ख़राब नहीं होगी। आपकी केबल जो है कितनी लंबी चलती है कमेंट करके बताइएगा। लास्ट में रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में एक चार्जर जो कि एक फोर्टी फोर what का चार्जर है। तो चार्जर आपको फास्ट मिलता है चौवालीस वॉट का। रेट के हिसाब से देखा जाए तो अट्ठारह हज़ार में जो है बॉक्स के कंटेंट्स ठीक ठाक मिल जाते हैं। बाकी अगर चार्जर थोड़ा और ज़्यादा फास्ट हो जाता ना तो और ज़्यादा बढ़िया रहता। तो ये चीज़ जो आपको थोड़ी सही, सही मतलब ठीक ठाक ही देखने को मिलती है, ना बहुत ज़्यादा बढ़िया ना बहुत ज़्यादा बेकार, तो एवरेज है। चलिए बात करते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो वीवो टी थ्री मेरे पास है दोस्तों, ये ब्लू टाइप के कलर में कुछ इस तरीके से इसका कलर मिलता है आपको, जिसमें आपको डायमंड कट वाला डिज़ाइन दिया गया है। जैसे आपको याद होगा अगर रियलमी टू अगर आपको याद है ना, तो रियलमी वन रियलमी टू सबसे ज़्यादा पॉपुलर हुए थे इसी तरीके के डिज़ाइन में। तो ये वैसे ही टाइप का जो है पैटर्न आपको देखने को मिलता है। बाकी कलर डिफरेंट है और दोस्तों कैमरे का डिज़ाइन आपको अलग मिल जाता है। इस तरीके के डिज़ाइन में आपको तीन कैमरे दिए गए हैं, वीवो की ब्रांडिंग आपको मिल जाती है। बाकी दोस्तों प्लास्टिक के टाइप के डिज़ाइन है लेकिन मैट फिनिश में, तो स्क्रैचेस वगैरह नहीं आएंगे। और एक सौ अट्ठासी ग्राम के आसपास इसका वेट है, तो काफ़ी लाइट वेट भी आपको ये फ़ोन मिल जाता है, काफ़ी हल्का भी लगता है, काफ़ी कॉम्पैक्ट भी है और डिज़ाइन की क्वालिटी काफ़ी बढ़िया। फिंगरप्रिंट्स वगैरह नहीं आ रहे, मतलब उंगलियों के निशान वगैरह आपको देखने को नहीं मिलते, बिना कवर के भी आप यूज़ करेंगे। अगर जिगरा ज़्यादा ही बड़ा है तो दोस्तों मतलब आपको दिक्कत नहीं होगी स्क्रैचेस वगैरह की एकदम। लेकिन जो है मैं आपसे ये कहूँगा कवर के साथ यूज़ करेंगे तो बढ़िया रहेगा, बेचने के टाइम पे वैल्यू थोड़ी और अच्छी मिल जाएगी। तो आप जो है बिना कवर के फ़ोन यूज़ करते हैं या फिर कवर लगा के कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी दोस्तों मुझे इसका डिज़ाइन जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा, लुक वाइज तो है ही बहुत कमाल का और क्वालिटी भी आपको अच्छी मिल जाती है, तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। और लाइट वेट होने की वजह से काफ़ी कॉम्पैक्ट बन जाता है ये, तो ये चीज़ आपको देखने को मिलती है। चलिए इसको ऑन करते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ इसकी डिस्प्ले की क्वालिटी कैसी है, करीब से कलर्स वगैरह कैसे हैं। तो इसके अंदर आपको सिक्स पॉइंट सेवन इंचज़ के आसपास डिस्प्ले दी गई है दोस्तों, जो कि एक एमोलेड डिस्प्ले है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है ऑन पेपर, लेकिन रियलिटी में देखते हैं कलर्स वगैरह कैसे हैं, ब्राइटनेस वगैरह कैसी है, दिक्कत आपको होगी या फिर नहीं। तो दोस्तों इसके अंदर आपको वैसे डिस्प्ले की क्वालिटी ऑन पेपर तो काफ़ी बढ़िया मिल जाती है, क्योंकि इस बजट में अभी भी सारे फोन्स के अंदर ज़्यादातर I P S display देखने को मिलती है, लेकिन इसके अंदर आपको एमोलेड दी गई है, तो ये चीज़ इसके अंदर काफ़ी अच्छी है। बाकी डिस्प्ले के अंदर जो कलर्स मिलते हैं वो चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। यूजर इंटरफेस इस तरीके से दिया गया है, आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाएंगी। तो चलाने में वीवो के दूसरे स्मार्टफोन्स की तरह तरह ही लगता है दोस्तों ये।
आपको वीवो के फ़ोन यूज़ करने में कैसे लगते हैं, कैसे नहीं, कमेंट करके बताइएगा। बाकी इसके डिस्प्ले के अंदर आपको रिफ्रेश रेट भी काफ़ी ज़्यादा दिया गया है। इसके अंदर आपको डिस्प्ले में मिल जाता है दोस्तों वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट। तो यहाँ पे आपको नीचे की तरफ ऑप्शन देखने को मिलता है जहाँ पे आप जो है हाई रिफ्रेश रेट सेट कर सकते हैं। तो स्मूथनेस आपको बहुत ही कमाल की मिल जाएगी इसके डिस्प्ले के अंदर। कलर्स वगैरह तो हैं ही काफ़ी बढ़िया दोस्तों, स्मूथनेस भी काफ़ी अच्छी है। अब डिस्प्ले की क्वालिटी मैं आपको करीब से दिखाता हूँ। तो दोस्तों इसके अंदर आपको पंच होल कैमरे वाला तो इसके अंदर डिज़ाइन दिया गया है जो कि काफ़ी छोटा है साइज़ में, और एजिस बेजल्स भी काफ़ी कम मिलते हैं। इसी के साथ डिस्प्ले के जो कलर्स हैं, ब्राइटनेस आप करीब से देख सकते हैं, काफ़ी बढ़िया आपको मिल जाती है, तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। डिस्प्ले की क्वालिटी को लेकर ये फ़ोन आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाता है, कलर्स वगैरह को लेकर भी, और दोस्तों साइज़ में, डिज़ाइन में, सभी चीज़ों में बहुत अच्छा है। रिफ्रेश रेट भी बढ़िया है, तो इस वजह से एक्सपीरियंस जो दोस्तों स्मूथ भी हो जाता है बढ़िया होने के साथ साथ। तो डिस्प्ले में दोस्तों एक नंबर फ़ोन है बिल्कुल वीवो टी थ्री। इसके अलावा दोस्तों लेफ्ट साइड से देखेंगे यहाँ पे बिल्कुल प्लेन डिज़ाइन, इस तरफ तो कुछ नहीं दिया गया। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो सिम की ट्रे, चार्जिंग पोर्ट, स्पीकर मिलता है, लेकिन हेडफोन जैक नहीं है इसमें। दो सिम कार्ड लगा सकते हैं या फिर एक सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ नहीं लगेंगी, तो आप इस चीज़ का ख्याल रखिएगा। बाकी दो सिम कार्ड आपके फाइव जी के चल जाएंगे इसमें। साइड में आप देखेंगे वॉल्यूम के बटन और पावर का बटन है, फिंगरप्रिंट स्कैनर डिस्प्ले में, साइड में नहीं है, तो ये चीज़ भी बहुत बढ़िया है। ऊपर से देखेंगे तो नॉइस कैंसिलेशन माइक दिया गया है। इसके अंदर आपको दोस्तों एंड्रॉइड का 14 वर्जन मिलता है, तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। लेटेस्ट वर्जन इसके अंदर आपको मिल जाता है, तो रॉकेट वगैरह जो है कुछ इस तरीके से आप इसमें उड़ा सकते हैं। बाकी चलिए इसको जल्दी से रीस्टार्ट करते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ इसमें आप परफॉर्मेंस आपको कैसे मिलती है। तो इसके अंदर दोस्तों आपको अट्ठारह हज़ार में अगर ये आपको आफ्टर डिस्काउंट जो है मिल गया ना, तो ये आपको अट्ठारह हज़ार का पड़ेगा, वरना तो बीस हज़ार ही रेट है। तो बीस हज़ार में इसमें आपको मिलती है आठ जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस G B internal storage, eight G B RAM मिलती है इसके अंदर, one twenty eight G B storage. तो दोस्तों रैम और स्टोरेज तो ठीक ठाक दी गई है। बाईस हज़ार का भी आपको मिलता है, ट्वेंटी टू थाउजेंड का, जिसमें आपको आठ जी बी रैम के साथ दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज मिल जाएगी। आठ दो सौ छप्पन बाईस हज़ार का है और आठ एक सौ अट्ठाईस बीस हज़ार का। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर आपको जो है यूजर इंटरफेस वगैरह कैसा मिलता है, मतलब एक्सपीरियंस कितना फास्ट है कितना स्लो, इसके बारे में बात करें तो मीडियाटेक का डायमेंसिटी सेवेंटी टू हंड्रेड प्रोसेसर इसके अंदर आपको दिया गया है, जो कि काफ़ी बढ़िया प्रोसेसर है दोस्तों प्राइस को देखते हुए। परफॉर्मेंस जो है दोस्तों आपको इसके अंदर काफ़ी बढ़िया मिल जाएगी। रिस्टार्ट टेस्ट में भी आप देख सकते हैं काफ़ी जल्दी ऑन हो चुका है। कुछ एप्लीकेशंस भी मैं जो है इसके अंदर आपको ओपन करके दिखा दूंगा, उससे भी आपको स्पीड का अंदाजा हो जाएगा। तो दोस्तों परफॉर्मेंस के हिसाब से ना काफ़ी बढ़िया फ़ोन है ये, आपको दिक्कत नहीं होगी। वीवो के फ़ोन्स में जैसी पहले प्रॉब्लम आती थी वो चीज़ इसमें आपको देखने को नहीं मिलती। टी टू सीरीज़ के अंदर भी बहुत ही बढ़िया प्रोसेसर आपको रेट के हिसाब से मिल जाते थे और इसके अंदर भी आपको काफ़ी बढ़िया दिया गया है। फिफ्टी एम पी का मेन कैमरा और बैकग्राउंड ब्लर तो क्या ही कमाल का करता है ये फ़ोन। एज डिटेक्शन भी काफ़ी अच्छी है दोस्तों, पोर्ट्रेट मोड के अंदर काफ़ी बढ़िया से काम कर रहा है, तो कैमरा भी इसका लाजवाब है, काफ़ी बढ़िया आपको मिल जाता है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो पाँच हज़ार एम एच की इसके अंदर आपको बैटरी दी गई है। एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप आराम से आपको मिल जाएगा, तो बैटरी भी काफ़ी अच्छी दी गई है। तो ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती है वीवो के लेटेस्ट टी थ्री के अंदर अट्ठारह हज़ार में, बीस हज़ार में। चलिए बात करते हैं सबसे मेन चीज़ आपके लिए ये फ़ोन कैसा रहेगा कैसा नहीं। तो दोस्तों इसके अंदर आपको जो खूबियाँ मिलती हैं, जो चीज़ें जो इसके अंदर अच्छी हैं, अगर आपके लिए वही इंपॉर्टेंट है तो आप इसको ले सकते हैं।
एक तो दोस्तों इसके अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी बढ़िया मिल जाती है, डिस्प्ले आपको बढ़िया चाहिए तो ये फ़ोन आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। डिज़ाइन अगर आपको बढ़िया चाहिए तो वो चीज़ भी बढ़िया मिल जाती है। डिज़ाइन जो है इसके अंदर आपको क्वालिटी में भी अच्छा मिलता है, लुक वाइज भी बहुत बढ़िया है, तो बढ़िया डिज़ाइन के लिए आप इसको खरीद सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको बैटरी बढ़िया चाहिए तो बैटरी भी इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है, बढ़िया बैटरी के लिए आप इसको ले सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको प्रोसेसर बढ़िया चाहिए, परफॉर्मेंस अच्छी चाहिए फ़ोन के अंदर, तो प्रोसेसर भी अच्छा मिल जाता है। रेट के हिसाब से इसके अंदर आपको परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी मिल जाएगी। रैम और स्टोरेज भी सही दी गई है। तो ओवरऑल सभी चीज़ों में दोस्तों कैमरे को लेकर भी काफ़ी बढ़िया, तो सभी चीज़ों में दोस्तों ये स्मार्टफोन आपको काफ़ी बढ़िया मिलता है। फाइव जी फ़ोन है और चार्जर भी फास्ट है बॉक्स के अंदर, तो सारी चीज़ आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है क्वालिटी वाइज इस वीवो के टी थ्री के अंदर। बस जो चीज़ मुझे इसके अंदर थोड़ी सी डाउन लगी, देखिए परफेक्ट तो कोई सी भी चीज़ नहीं होती। एक तो हेडफोन जैक इसके अंदर नहीं है, ये चीज़ मिसिंग है, अगर होता तो काफ़ी बढ़िया रहता, जो कि होना ही चाहिए था, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आपको मिसिंग मिलता है तो वो चीज़ आपको देखने को नहीं मिलती इसके अंदर। और दूसरा इसका प्राइस अगर सोलह हज़ार के आसपास हो जाता ना तो और भी ज़्यादा मज़ा आ जाता, क्योंकि दोस्तों आजकल जो है अभी थोड़े स्मार्टफोन जो है सोलह हज़ार पंद्रह हज़ार के बजट में काफ़ी सारे लॉन्च हुए। तेरह हज़ार में सैमसंग के भी गैलेक्सी एफ फिफ्टीन आया और मोटोरोला का भी काफ़ी बढ़िया स्मार्टफोन आया जी थर्टी फोर, और सैमसंग का A fifteen, Poco X six Neo सोलह हज़ार के बजट में आए। तो और भी स्मार्टफोन्स काफ़ी बढ़िया है। नोट थर्टीन आता है दोस्तों अट्ठारह हज़ार के बजट में, इससे दो हज़ार सस्ता। तो और दूसरे ब्रांड्स में देखा जाए तो मतलब काफ़ी बढ़िया Features आपको मिल जाते हैं। और दूसरे ब्रांड्स के अंदर भी जैसे सैमसंग में एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है, रेडमी के अंदर, पोको के अंदर परफॉर्मेंस मिल जाती है कम बजट में। तो देखा जाए तो दोस्तों मैं इसका कंपेरिजन करने की कोशिश करूंगा। प्राइस के हिसाब से मुझे जो है मतलब Features तो काफ़ी बढ़िया ही है, बस थोड़ा जैसे इसका रेट चल रहा है ना, मतलब अट्ठारह हज़ार डिस्काउंट के बाद है, अगर वो रेट जो मतलब सत्रह हज़ार के आसपास रहता और सोलह हज़ार के आसपास जो ये आफ्टर डिस्काउंट पड़ जाता ना तो काफ़ी बढ़िया रहता, काफ़ी बढ़िया प्राइसिंग हो जाती। तो मुझे थोड़ा सा इसका रेट ही ज़्यादा लग रहा है, बाकी चीज़ें तो क्वालिटी वाइज काफ़ी बढ़िया ही है। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको वीवो का ये लेटेस्ट T3 5G कैसा लगा कैसे नहीं, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको किसी भी ब्रांड के साथ इसका कंपैरिजन देखना है तो वो चीज़ भी कमेंट कर दिएगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा आपकी पसंद की वीडियो लाने की। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं सब्सक्राइब नहीं करेगा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। हेल्पफुल लगी वीडियो तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए दोस्तों व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर। चलिए मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।